एक मज़ेदार कहानी, जैसा को तैसा। एक नगर में एक आदमी घूम घूम कर आम बेच रहा था। आम बेचने वाला आदमी बहुत ही ज़्यादा ईमानदार और चालाक भी था। आम बेचकर जब वह अपने घर की तरफ़ जा रहा था तो रास्ते में उसने एक पान की दुकान देखी। उसने सोचा कि चलो पान खाते हुए घर चलते हैं। वह पान की दुकान पर गया और दुकानदार से बोला, भैया, मुझे एक पान खिला दो। पान वाले ने आम वाले आदमी से कहा, मैं तुम्हें पान दे रहा हूँ, इसके बदले तुम मुझे पैसे ना देकर आम दे दो। आम बेचने वाला आदमी मान गया। पान बेचने वाला आदमी बहुत ही बड़ा बेईमान था। उसने आम वाले के साथ धोखा करने का सोचा। उसने एक छोटा सा पान बनाकर उस आम वाले व्यक्ति को दे दिया। आम बेचने वाले व्यक्ति ने उस पान के दुकानदार से चूना मांगा तो पान के दुकानदार ने कहा, अरे भाई, इस पान को किसी सफ़ेद दीवार पर रगड़ लो, अपने आप चूना लग जाएगा। आम बेचने वाले व्यक्ति को पान वाले की नीयत का पता चल गया था। उसने पान वाले को कच्चा हरा आम दे दिया। पान वाले ने कहा, भैया, मुझे पक्का पीला आम दो। तुरंत आम वाले व्यक्ति ने उस पान की दुकान वाले व्यक्ति से कहा, कच्चे हरे आम को किसी पीले रंग वाले दीवार से रगड़ दो, कच्चा आम पककर पीला हो जाएगा। इस प्रकार आम वाले व्यक्ति ने पान वाले व्यक्ति के साथ वैसा ही किया जैसा कि उसने किया था। दोस्तों, इसी को कहा जाता है जैसे को तैसा ही मिलता है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको यह छोटी सी कहानी? कहानी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।